Hello everyone, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज की जो रीडिंग है ये हम करने वाले हैं, देखेंगे कि आपके जो पार्टनर हैं वो आज सुबह सुबह आपके बारे में क्या कुछ सोच रहे थे, क्या फील कर रहे थे, उनके इमोशंस क्या थे, फीलिंग्स क्या थी, उनकी एनर्जीज क्या थी, ये हम देखने की कोशिश करने वाले हैं आज के अपनी इस रीडिंग में। सो ध्यान रखिएगा कि ये जो मैं रीडिंग करने जा रही हूँ ये एक जनरल रीडिंग होगी, ठीक है, और कलेक्टिव होगी। कलेक्टिव लेवल पे हम लोग रीडिंग करने जा रहे हैं, ठीक। सो इसमें हम आपके पार्टनर की एनर्जी को सबसे पहले चेक करेंगे, उसके बाद आपकी एनर्जी को चेक करेंगे, ठीक है। तो मैं थोड़े कार्ड्स आपके पार्टनर के लिए निकाल रही हूँ और आपके लिए भी कार्ड्स निकाल रही हूँ साथ ही साथ, ओके। सो गाइड कीजिए एंजल्स, यूनिवर्स गाइड करें, फोकस करें, गाइड करें angels. Okay, surrender to the divine, full moon. अभी फुल मून आने वाला है। सो, जो लोग ब्रेसलेट की बुकिंग करना चाहते हैं फटाफट करके ब्रेसलेट की भी बुकिंग कर लीजिए। और क्लासेस हमारी एक अप्रैल से स्टार्ट हो रही हैं, सो आप ज़रूर इनरोल कीजिए। इसमें मैं आपको basic to advance tarot class है ना लूँगी। Okay, it's time to release negativity, hold your vision का कार्ड है। Okay, nothing is yet set in stone. Okay, a personal issue reaches resolution, resolution. Okay, full moon in Cancer. Bottom of the deck, a win-win outcome is forecast. Full moon in Libra. Okay, hmm, so focus होकर के देखिएगा ये रीडिंग।
मैं यहाँ पे ये देख पा रही हूँ आपके पार्टनर के लिए कि देखिए आपके और आपके पार्टनर के बीच में आपके पार्टनर ने एक हार मान ली है। इस रिश्ते में जो भी चल रहा है ना सिचुएशन, ये इस रिश्ते में जो भी हो रहा है उससे ये पर्सन ने हार मान लिया है। ऐसा लगता है जैसे कि हार मानना अब ज़रूरी सा हो गया है, हार मानना काफ़ी ज़रूरी सा लग रहा है। ऐसा दिखता है जैसे कि हार मान करके चीज़ों को एक्सेप्ट करना ये ज़रूरी मुझे नज़र आ रहा है। ऐसा लगता है कि काफ़ी स्ट्रगल के बाद, काफ़ी मुश्किलों के बाद कुछ देखने को मिला था। आपके पार्टनर ने आपको कॉल किया या मैसेज किया या, या आपने इनको कॉल मैसेज किया या अनब्लॉक ही किया, ये पर्सन के दिल में उम्मीदों का एक कहते हैं ना कि तार सा छिड़ जाना, तो वो जो है ना इस पर्सन के मन में छिड़ा हुआ था। बट मैं देख पा रही हूँ कि जैसे जैसे समय गुजरा है आपके पार्टनर का यहाँ पे थोड़ा सा माइंड डिस्टर्ब होना स्टार्ट हुआ है। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में थोड़ा सा, जिसे कहते हैं ना कि सपने देखे गए या मैनिफेस्टेशन किया गया, गया काफ़ी स्ट्रॉन्ग तरीके से मैनिफेस्टेशन किया गया। अब दिख रहा है कि इस पर्सन ने सोचा कि कुछ कहीं से कोई फ़ायदा नहीं है, कहीं से कुछ मिल नहीं रहा है, कहीं से कुछ भी नहीं मिल रहा है, ना कुछ पॉजिटिव मिल रहा है सुनने को, ना कुछ और, ठीक है। तो चलो अब यहीं पे स्टॉप करते हैं अपने आप को। जैसे कि इन्होंने ट्राई किया था आपसे कनेक्ट करने का, लेकिन वो किसी वजह से हुआ नहीं। जब इन्होंने आपको कॉल करने का ट्राई किया, या तो नेटवर्क नहीं था या आपका फ़ोन स्विच ऑफ था, ऐसी भी एनर्जी फील हो रही है मुझे। मुझे यहाँ पे ये भी दिख रहा है जैसे कि ये पर्सन कुछ भुला करके एक नई शुरुआत करने के लिए आपकी लाइफ में तो आए थे, लेकिन अब दिख रहा है जैसे कि कहीं अंधेरापन इनको फील हो रहा है। ऐसा लगता है जैसे कि अंधेरापन जो है ना इनकी लाइफ में काफ़ी ज़्यादा टाइम से है। ये पर्सन फुल मून जब आएगा ना, ये पर्सन फाइनली सरेंडर कर देंगे। अभी हल्का फुल्का हुआ है, बट ये पर्सन फुल मून के बाद जो है ना, ये पर्सन फाइनली सरेंडर कर देंगे। उस समय कुछ ऐसा ही होगा कि ये पर्सन होपलेस हो जाएंगे। ये पर्सन के दिल दिमाग में काफ़ी निगेटिव थॉट्स आएंगे उस समय, और ये ऐसा दिख रहा है जैसे कि आपके पार्टनर फाइनली हार जाएंगे, फाइनली आपके आगे हार जाएंगे ये पर्सन। मैं यहाँ पे यही देख पा रही हूँ कि ये जो पर्सन है फाइनली डिसाइड इन्होंने अभी सोचना स्टार्ट किया है, ठीक है, सोचना स्टार्ट किया है। जैसे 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 चीज़ें नज़दीक आ रही हैं, फुल मून नज़दीक आ रहा है, वैसे वैसे आपके पार्टनर थोड़ा सा है ना अपने आप को मेंटेन करने की कोशिश करने वाले हैं।
मैं देख पा रही हूँ कि आपके जो पार्टनर है ना, देखिए ये जो पर्सन है आपके, काफ़ी काफ़ी टाइम से इस पर्सन ने सोचा था, लेकिन ये पर्सन कर नहीं पा रहे थे। मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि ये पर्सन ने काफ़ी टाइम से सोचा था, लेकिन ये पर्सन कर नहीं पा रहे थे। लेकिन अब दिख रहा है जैसे कि ये पर्सन कर लेंगे, जो भी करना है ना अब इनको ही करना है, तो ये पर्सन कर लेंगे जो भी करना है, है ना। सो, मुझे यहाँ पे काफ़ी अच्छी एनर्जी दिख रही है कि ये जो पर्सन है फाइनली यहाँ पे एक नया मोड़ लेकर के आने वाले हैं, या कहें तो जो ये पर्सन कर नहीं पाए है ना, वो ये पर्सन करने वाले हैं। मुझे ऐसी फीलिंग्स, ऐसी वाइब आ रही है। फाइनली मैं देख पा रही हूँ कि ये पर्सन अपने डर को कंट्रोल करने वाले हैं। ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा अपने डर के ऊपर काबू पा करके, है ना, आगे बढ़ जाना सही समझ रहे हैं। ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा परेशान है, काफ़ी ज़्यादा परेशान है। ऐसा लगता है जैसे कोई तो ऐसी बात है, कोई ऐसी बात चुभ सी गई है आपके पार्टनर के दिल दिमाग में कि ये सिचुएशन सुधर क्यों नहीं रही है। ये पर्सन अपने आप से पूछ रहे हैं कि क्या करना चाहिए, क्या यहाँ पे ख़त्म कर देना चाहिए और एक न्यू बिगनिंग करनी चाहिए अपनी लाइफ में, या फिर वेट करना चाहिए। क्योंकि ये जो पर्सन है ना, यहाँ पे दिख रहा है कि ये पर्सन काफ़ी इमोशनल हो चुके हैं। अब काफ़ी ज़्यादा आज सुबह सुबह ये पर्सन काफ़ी इमोशनल फील करते हुए दिखाई दे रहे हैं। और मुझे ये भी दिखता है जैसे कि अब जो है ना, इनको लगता है कि अब इनके जीवन में तो कोई है ही नहीं, कोई भी नहीं है। अब ये पर्सन हार चुके हैं अपने आप से। अब ये पर्सन एकदम से अपना दिल हार चुके हैं, अपना मन हार चुके हैं, एकदम से सब कुछ हार दी, हार चुके हैं ये पर्सन। ठीक है, मैं यहाँ पे यही देख पा रही हूँ कि ये पर्सन कुछ भी नहीं कर पा रहे हैं। हार के थक करके इस पर्सन ने फाइनली डिसाइड किया है कि बस हो गया मेरा द एंड. ठीक है, मेरे अंदर अब पावर नहीं है कि मैं अपने आप को इस रिश्ते के लिए संभाल पाऊँ या किसी और रिश्ते के लिए संभाल पाऊँ या देख पाऊँ किसी और को। अपने आप पे कहीं फुल स्टॉप लगाते हुए ये पर्सन मुझे नज़र आ रहे हैं, क्योंकि मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि जो पर्सन है ना, काफ़ी बैडली इनको एक होता है ना कि आपके तरफ से आपकी जो फीलिंग्स हैं, मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि आपके पार्टनर को दिल को, आपके पार्टनर के दिल को छू गई है। यस, मुझे ऐसा फील होता है कि आपके पार्टनर के दिल को वो छू गई है, वो फीलिंग्स, वो इमोशंस जिसकी ये पर्सन परवाह करते हैं, जिसके ये पर्सन सपने देखते हैं ना, वो कहीं ना कहीं वो फीलिंग्स, वो इमोशंस आपके इन तक पहुँचे हैं। और ये पर्सन कल रात से ही काफ़ी ज़्यादा मतलब अपने अंदर ढूंढ रहे हैं कि क्या करूँ, क्या करूँ, है ना।
ये पर्सन फैमिली को लेकर के भी या फिर आपको भी लेकर के काफ़ी इनसिक्योर फील कर रहे हैं, इनसिक्योरिटी फील हो रही है। एक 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 कदम आगे बढ़ाने से पहले ये पर्सन हज़ार बार सोच लेना चाहते हैं कि क्या ये मेरा कदम सही है या मैं सही हूँ, क्योंकि इनके अगले स्टेप पे ही जो है ना सब कुछ सब कुछ निर्भर करता है, सब कुछ निर्भर करता है इनके अगले स्टेप पे ही। मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि जो पर्सन है ना यहाँ पे इस रिश्ते को संभालना चाहते हैं, अभी भी ये पर्सन इस रिश्ते में चेंज करना चाहते हैं, इस रिश्ते को पहले जैसा खूबसूरत बनाना चाहते हैं। ये जो सिचुएशन है ना ये पर्सन हैप्पी करने चा करना चाहते हैं, क्योंकि इनको लगता है कि ना मैं यहाँ पे हैप्पी हूँ ना ही कहीं और हैप्पी हूँ, ना वो हैप्पी है ना कुछ, है ना। ऐसा लगता है जैसे कि आप दोनों एक दूसरे से काफ़ी ज़्यादा कनेक्ट हो और एक दूसरे से काफ़ी ज़्यादा कनेक्टेड फील करते हो। मैं देख पा रही हूँ कि ये जो रिलेशनशिप है अनस्टेबल हो गया है एकदम से, एकदम दिख रहा है कि जैसे कि स्ट्रगल टाइम चल रहा है और दोनों काफ़ी लंबे टाइम से स्ट्रगल कर रहे हो इस रिलेशनशिप में, और अब दिख रहा है कि नहीं, अब जो है ना सब कुछ सही करना पड़ेगा, अब अपने आप को फोकस करना पड़ेगा, अपने रिलेशनशिप के ऊपर थोड़ा सा वर्क करना पड़ेगा, थोड़ा टाइम देना पड़ेगा, थोड़ा सा उसे समझाना पड़ेगा। हो सकता है कि वो नादान है, उसकी नादानियाँ हैं, ठीक, लेकिन समझाना पड़ेगा उसको। आपके पार्टनर की एनर्जी दिख रही है जैसे कि ये पर्सन आपको ही समझाना चाहते हैं, ये पर्सन आपके ही एक जो कहते हैं ना कि आपके ही हैं, और ये पर्सन बता देना चाहते हैं कि इनको आपकी अभी फ़िलहाल ज़रूरत है। और ये सिचुएशन, ये जो बहुत डिफ़िकल्ट सिचुएशन है, इसमें ये पर्सन अकेले सर्वाइव नहीं कर सकते हैं। ये पर्सन को आपके साथ आगे बढ़ना है, ये पर्सन को आपकी तरफ आगे बढ़ना है। सो यस, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके जो पार्टनर है ना, इस रिलेशनशिप को ख़त्म न करके एक फिर से फ्रेश स्टार्ट करने की एनर्जी में आते हुए दिखाई दे रहे हैं। फ्रेश एनर्जी में स्टार्ट करके इस रिश्ते को निभाने की एनर्जी में आते हुए आपके पार्टनर मुझे दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, मुझे ऐसा फील हो रहा है कि आपके पार्टनर आपको लेकर के काफ़ी जो एक होता है ना कि काफ़ी सोच भी रहे हैं, काफ़ी समझ भी रहे हैं, काफ़ी डिस्टर्ब सी एनर्जी मुझे फील हो रही है आपके पार्टनर की। ठीक है, हाईली मैं देख पा रही हूँ कि आपके पार्टनर को लगता है कि इनको इस रिश्ते में रहने से कुछ नहीं मिलेगा, इस रिश्ते में कुछ भी कुछ भी नहीं मिलेगा इनको रहने से। सो फाइनली इनको इस रिश्ते से मूव ऑन कर जाना चाहिए, आपके पार्टनर को ऐसा लगता है। और ये पर्सन इस रिश्ते से मूव ऑन करने की एनर्जी में जाते हुए से क्लियरली दिखाई दे रहे हैं कि यस, इनको आगे बढ़ जाना है, इनको नहीं रुकना है, इनको बिल्कुल भी नहीं रुकना है। सो ये एनर्जी फील हो रही है मुझे।
Three of wands, yes, आपके पार्टनर जो है यहाँ पे आपका इंतज़ार करते हुए दिखाई दे रहे हैं। ये पर्सन फील कर रहे हैं कि ये दूरी जो है मन की दूरी है या फिज़िकल डिस्टेंस है, ये दोनों का मन है कि ये दूरी ख़त्म हो और ये दूरी जस्ट ख़त्म हो और आप दोनों एक दूसरे के करीब आएँ, आप दोनों एक दूसरे के पास आएँ, एक दूसरे को जाने पहचाने, फील करें कि हाँ ऐसा है वैसा है, ये है वो है, बहुत सारी चीज़ें। सो, मुझे यहाँ पे फील हो रहा है, यहाँ के रिलेशनशिप में मुझे यहाँ की एनर्जी दिख रही है, जैसे कि ये जो रिश्ता है ना ये काफ़ी ज़्यादा प्योर है, काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत है। मैं देख पा रही हूँ कि यस, इस रिश्ते में काफ़ी कुछ झेला है आपके पार्टनर ने, काफ़ी कुछ देखा है इस आ, आ, आपके पार्टनर ने। तो अब दिख रहा है जैसे कि इस रिश्ते को जो है ना आ, बहुत प्योरिटी के साथ आपके पार्टनर को निभाना है, बहुत ही क्लैरिटी के साथ आपके पार्टनर को जो है ना करना है। ठीक है, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि यस, इस रिश्ते को आगे लेकर के, फ्यूचर को लेकर के काफ़ी ज़्यादा सोच रहे हैं आपके पार्टनर। और मैं ये भी देख पा रही हूँ जैसे कि आपके जो पार्टनर है ना, ये बहुत ही प्यारी सी खूबसूरत सी एनर्जी को डील करते हुए दिखाई दे रहे हैं। देखिए आपके पार्टनर आज सुबह सुबह मैं देखूँ ना तो इनको बस ये दिख रहा है कि आप दोनों के बीच में मन की दूरी है, है ना। अगर आप दोनों का मन मिल जाए ना तो फिर फिज़िकल डिस्टेंस तो है ही नहीं आप दोनों के बीच में, कोई मायने नहीं रखता ये फिज़िकल डिस्टेंस। The emperor की एनर्जी है। ओके, सो मुझे यहाँ पे the emperor की एनर्जी भी क्लियरली दिखाई दे रही है कि जो पर्सन है ना आपकी काफ़ी ज़्यादा the emperor की एनर्जी में यानी कि काफ़ी ज़्यादा एक आ, अपने आप को मजबूत बनाने की कोशिश कर रहे हैं, अपने आप को मजबूत दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि मुझे मुझे कोई हरा नहीं सकता या मुझे कोई जो है ना यहाँ पे आ, ऐसे नहीं कर सकता, ऐसे नीचे कोई नहीं दिखा सकता, या मेरी फीलिंग्स मेरी फीलिंग्स हैं, मेरे इमोशंस मेरे इमोशंस हैं, है ना। सो वो एनर्जी भी मुझे नज़र आ रही है। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि यस, आपके पार्टनर काफ़ी कुछ चीज़ों को ऑब्ज़र्व कर रहे हैं, काफ़ी कुछ चीज़ों को देख रहे हैं। ये पर्सन को रियलाइज़ हो रहा है कि इनको जो है ना स्ट्रिक्ट डिसीज़न लेना चाहिए, इनको आगे बढ़ कर के अपने आप को आगे लेकर के आना चाहिए। ये पर्सन का ऐसे बिल्कुल भी नहीं चलेगा, है ना। सो ये मुझे काफ़ी ज़्यादा क्लियरली दिख रहा है कि यस यस यहाँ की एनर्जी काफ़ी ज़्यादा जो है दिख रही है और ऐसा लगता है जैसे कि ये जो पर्सन है ना आपके एकदम से स्ट्रिक्ट हो करके ही डिसीज़न ले करके ही आगे बढ़ना एक बेस्ट जो है सॉल्यूशन समझ रहे हैं आपके पार्टनर। ठीक है, फाइव ऑफ पेंटिकल्स, यस, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके जो पार्टनर है फाइव ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी में है, यानी कि आपके जो पार्टनर हैं बहुत सैड सी एनर्जी में है, काफ़ी सैडनेस मुझे दिख रही है यहाँ पे। एक जैसे कि लॉस्ट कर दिया है ना आपको एकदम से, ये जो पर्सन है काफ़ी ज़्यादा खो करके ये पर्सन काफ़ी परेशान है। आपके चेहरे की मुस्कान इनको पॉजिटिव करती थी, आपके आपके एक कहते हैं ना कि आपकी आवाज़ जो इतनी प्यारी है, इतनी खूबसूरत है, इस आवाज़ को सुन करके आपके पार्टनर पॉजिटिव हुआ करते थे। सो यस, मुझे ऐसा फील हो रहा है, ऐसी एनर्जी मुझे नज़र आ रही है, ऐसा दिख रहा है कि यस आपके पार्टनर काफ़ी अकेलापन फील कर रहे हैं, काफ़ी खालीपन फील कर रहे हैं, ठीक है। सो मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है, मुझे यहाँ की एनर्जी दिखाई दे रही है, knight of pentacles. Okay, so आपके पार्टनर धीरे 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 करके जो है ना ये पर्सन वापस आने के मूड में है। ये पर्सन धीरे धीरे करके जो है ना ये पर्सन वापस आना चाहते हैं, धीरे धीरे करके ही आपके लाइफ में ये पर्सन रिटर्न आना चाहते हैं। मैं देख पा रही हूँ कि ये जो पर्सन है आपके एकदम से, जैसे कहते हैं ना कि आ, जैसे कि आपके पार्टनर आपके तरफ आ गए बढ़ करके ये पर्सन सब कुछ सब कुछ बता देना चाहते हैं। मैं यही देख पा रही हूँ कि यस, ये जो पर्सन है आपके काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव हैं, काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव। और मैं ये भी देख पा रही हूँ कि ये पर्सन को ये ज़रूर फील हो रहा है कि इनका एक एक्शन आपको खुशी देता है, इनका एक एक्शन आपके तरफ जो है ना खुशियाँ लेकर के आता है। सो यस, ये जो पर्सन है शादी के प्रपोज़ल को लेकर के भी सोच रहे हैं, या आप दोनों की फैमिली को एक करने के बारे में भी जो है ये पर्सन की थिंकिंग नज़र आ रही है। Bottom of the deck the sun की एनर्जी से मुझे काफ़ी अच्छा फील हो रहा है कि यस, फाइनली इस पर्सन को ये तो समझ में आया ना कि आप इनका वेट कर रहे हो, या आप इनके इनके दिल में रहना चाहते हो, इनको एक मौका देना चाहते हो, आप इनके साथ ही रह करके कंफर्टेबल फील करते हो। ये एनर्जी मुझे काफ़ी अच्छी दिखाई दे रही है। ऐसा लगता है जैसे कि आ, आपके जो पार्टनर है ना आपको पा तो लिया है इस पर्सन ने, लेकिन कहीं ना कहीं एक जो एक जो कहते हैं ना कि जैसे कि ज़िंदगी अधूरी सी लग रही है यार, ज़िंदगी अधूरी सी लग रही है, तो वो अधूरापन सा जो है ना यहाँ पे आपके पार्टनर को फील होता हुआ दिख रहा है। ओके, गाइड करें एंजल्स, गाइड करें एंजल्स, यस मुझे गाइड करें एंजल्स, यस मुझे गाइड करें एंजल्स, मेरे व्यूअर्स के लिए मुझे गाइड करें एंजल्स।
Step out of your comfort zone. Okay, so ये आपके लिए कार्ड निकाल रही हूँ मैं, क्योंकि आपके लिए भी एनर्जी निकालना ज़रूरी है। Nothing will come of this situation. Believe in the impossible. Okay, adjustment are required. Okay, work through your fears. Okay, bottom of the deck है prosperity lies ahead. Okay, मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है आपके कार्ड्स में कि देखिए यहाँ पे आपके लिए ख़ास तौर से मुझे नज़र आ रहा है ना कि यहाँ की एनर्जी काफ़ी अलग है, काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। ऐसा लगता है जैसे कि देखिए अब आपका टाइम आ गया है। मुझे यहाँ पे यही फील होता है कि अब आपका टाइम आ गया है, आप ऐसे नहीं रह सकते ना। अपने पार्टनर को याद करके, अपने पार्टनर को जैसे कि तकलीफ़ में देख करके आप तो तकलीफ़ फील करते हो, लेकिन आपके पार्टनर का क्या? ठीक है, मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि जो रिलेशनशिप है ना, ये कहीं कार्मिक सिचुएशन को इंडिकेट कर रहा है काफ़ी ज़्यादा। ये जो पर्सन है यहाँ पे आपको बहुत दुख दे चुके हैं। अब जो है आपकी फीलिंग्स ऐसी हैं कि ये पर्सन जो है ना, ये मुझे तो कम से कम डिज़र्व नहीं करता है या नहीं करती है। मुझे यहाँ पे यही दिखता है कि ये जो रिलेशनशिप है ना, यहाँ से अब आपको लगता है कि यहाँ से बाहर निकलने का वक्त आ चुका है, क्योंकि ये जो रिलेशनशिप है ये कार्मिक है। ऐसा लगता है कि जैसे कि बहुत पुराना रिलेशनशिप भी हो, चाहे कितना भी पुराना रिलेशनशिप हो, लेकिन ये रिलेशनशिप कार्मिक है। आपको ऐसी फीलिंग्स आने लगे हैं क्योंकि इस रिलेशनशिप में कितनी ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है ये आप जानते हो, ये आप देख रहे हो, ये आपकी फीलिंग्स हैं। मैं देख पा रही हूँ कि यस आपकी फीलिंग्स हैं, आपके इमोशंस हैं, और मुझे यहाँ पे यही नज़र आ रहे हैं कि आप बहुत ज़्यादा मेंटली डिस्टर्ब हो गए हो। और यहाँ पे आज की जो सुबह है कहीं ना कहीं आपको ये बता रही है कि तुम लाइफ में आगे बढ़ो, ठीक है, तुम लाइफ में आगे बढ़ो।
मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके पार्टनर को फील हो रहा है कि इनको आ, सॉरी आपको फील हो रहा है कि आपको आगे बढ़ना चाहिए, आपको इस पर्सन के साथ जो है ना ऐसे नहीं रहना चाहिए। मुझे यहाँ पे काफ़ी अच्छी फीलिंग्स आ रही हैं आपकी कि यस, आपने डिसीज़न लिया है कि अब इस रिलेशनशिप में शायद कुछ नहीं हो सकता है, सो इससे अच्छा है ना कि अब रिलेशनशिप से आगे बढ़ा जाए, अब आगे निकल के इस रिश्ते को जो है ना ख़त्म कर दिया जाए हमेशा हमेशा के लिए। मुझे ये भी दिख रहा है जैसे कि आप जो है ना ऐसा ऐसा फील कर रहे हो कि इस इस रिलेशनशिप में आपको कुछ नहीं मिलेगा, अब तो बिल्कुल भी कुछ नहीं मिलेगा। ये जो रिलेशनशिप है आपने एफर्ट्स डाला, आपने बहुत कुछ किया, लेकिन आपको अंत में क्या मिलेगा? आपको कुछ नहीं मिलेगा। आपको फील हो रहा है, आपको लग रहा है कि मेरे से कुछ जो है ना, मैंने कुछ एडजस्ट करके भी देखा, अपने अंदर कॉम्प्रोमाइज़ करके भी देखा, लेकिन कुछ नहीं है, कुछ भी नहीं है। यहाँ पे सिचुएशन जैसी की थी वैसी ही है। और यहाँ पे ऐसा लगता है कि अब अब सबसे ज़्यादा बेटर होगा कि मैं यूनिवर्स को सरेंडर कर दूँ। आपने यूनिवर्स को सरेंडर करने का सोच लिया है क्योंकि आपको लगता है कि इस रिश्ते में कुछ है ही नहीं, इस रिश्ते में कुछ मिल ही नहीं सकता, इस रिश्ते में मुझे क्या मिलेगा। आपकी एनर्जी ऐसी ही है कि आपको इस रिश्ते में क्या मिल सकता है, क्या मिलेगा। आज तक इस पर्सन ने आपको दिया ही क्या है? सिर्फ दर्द, सिर्फ तन्हाई, सिर्फ सेपरेशन। और इस सेपरेशन में जिस तरीके से आप रहे हो वो काफ़ी अलग रहा है। आप इस सेपरेशन में कैसे कैसे रहे हो ये आप जानते हो, बाकी कोई नहीं जानता है। क्योंकि ये जो ये जो सेपरेशन रहा है ना, ये काफ़ी मुश्किल घड़ी आपको सिखा के गया है, काफ़ी मुश्किल वक्त आपने गुजारा है और वो भी अकेले। उस मुश्किल वक्त में ये पर्सन आपको देख करके भी अनदेखा करते थे। वो सारी चीज़ें जो है ना आपको याद आ रही हैं। लगता है कि नहीं, मैंने इसके ऊपर बहुत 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 ज़्यादा जो है ना ट्रस्ट कर लिया, अब मुझे इसके ऊपर ट्रस्ट बिल्कुल भी नहीं करना है, बिल्कुल भी नहीं ट्रस्ट करना है। ऐसा लगता है कि जैसे कि इसके ऊपर सब कुछ सब कुछ है ना करके देख लिया, सब कुछ टाइम एडजस्ट किया, फैमिली को एडजस्ट किया, सब कुछ एडजस्ट किया, लेकिन अब जो है ना कुछ नहीं हो सकता है। ख़ास तौर से पिछले कुछ सप्ताहों में, पिछले पिछले कुछ वीक्स में जो है ना आपको ये फीलिंग्स आने लगी हैं। ऐसा लगता है कि बहुत निगेटिव होने वाले होने लगे हो आ, कुछ टाइम से, कुछ सप्ताह से, है ना, ऐसी फीलिंग्स आ रही हैं। ऐसा लगता है जैसे कि आप आप निगेटिव हो इसलिए गए हो क्योंकि आपने ऑनेस्ट रह के कि इस रिलेशनशिप में दिया है, लेकिन आपको उधर से ऑनेस्टी नहीं दिखी। हमेशा आपके साथ डिसऑनेस्टी हुई है, आपके पार्टनर ने हमेशा छल कपट किया है, एक टॉक्सिक रिलेशन बन गया है आप लोगों का। ऐसा लगता है कि आपने जितना अच्छा करना चाहा उतना ही ज़्यादा आपके साथ बुरा होते आया है।
सो yes yes, मुझे ऐसा फील हो रहा है कि आपको अब लगता है कि अब जो है ना ये चेंज करना चाहिए, अपने अंदर चेंज करना चाहिए। जो भी चल रहा है इसको समझने की ज़रूरत है, जो भी चल रहा है इसको देखने की ज़रूरत है। यहाँ पे अटेंशन है ना आपको मिलनी चाहिए थी, लेकिन आपको मिली नहीं। अपने पार्टनर की अटेंशन आपको मिलनी चाहिए थी, लेकिन नहीं मिला। यहाँ पे यही दिख रहा है कि अब आपको लगता है कि अब आपको ईश्वर के ऊपर ट्रस्ट है, जो आपके नसीब में होगा ना वो आपको मिलेगा, जो भी होगा, चाहे पॉजिटिव हो निगेटिव हो, चाहे जैसा पर्सन हो, अच्छा हो बुरा हो, चाहे जैसा हो, बट आपको लगता है कि अब जो है ना मैं इस रिश्ते में इस पर्सन के साथ तो बिल्कुल भी नहीं रहूँगी। अब आपने डिसीज़न ले लिया है कि भाई मुझे आगे बढ़ना है, मुझे ऐसे रिलेशनशिप में, ऐसे टॉक्सिक रिलेशनशिप में तो बिल्कुल भी नहीं रहना है। यस, टॉक्सिक रिलेशनशिप जो है ना आपको नफ़रत सी हो गई है इस पर्सन से। इस पर्सन को जब देख रहे हो तो आपके अंदर एक चिढ़न सी महसूस हो रही है। कभी-कभी ऐसा लगता है कि ऐसा पर्सन तो भगवान किसी को भी ना दे, है ना। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि ये जो ये जो आप हमेशा रहते हो कि कोई चांस मिले, कोई चांस मिले, कोई चांस मिले, जब ईश्वर आपको चांस देते हैं तो आप मिस कर जाते हो, ये भी होता है आपके साथ। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि अब जो है ना आपने चांस तो मिस कर दिया है, अब आपका यही है कि चलो ठीक है, मुझे भरोसा है जो होगा अच्छा होगा। फाइनली आप हार करके बस यही सोच रहे हो ना कि जो होगा मुझे एक्सेप्ट करना है, जो होगा मुझे करना है, जो होगा मुझे ये करना है, मुझे वो करना है। आप इन्हीं सारी चीज़ों में रह जा रहे हो। अपने आप को एक जो होता है ना कि हाँ आगे बढ़ाने के लिए आप अपने आप को तैयार कर रहे हो, एक न्यू बिगनिंग कर रहे हो आप अपनी लाइफ में, एक न्यू बिगनिंग, एकदम से एनर्जेटिक एनर्जी मुझे नज़र आ रही है यहाँ पे, एकदम से न्यू मून इन स्कॉर्पियो, एकदम से न्यू बिगनिंग दिखाई दे रही है। न्यू बिगनिंग करना ज़रूरी है, एकदम से ज़रूरी है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आप न्यू बिगनिंग करके सब कुछ सही कर देना चाहते हो, सब कुछ, इस रिश्ते को भी, अपने आप को भी, और हर तरीके से जो है ना आप एक तरीके का एक फ्यूचर देख रहे हो अपना, एक ब्राइट फ्यूचर। इस पर्सन की वजह से आप अपना फ्यूचर तो बिगाड़ नहीं सकते ना, बात वही है कि इस पर्सन की वजह से आप अपना फ्यूचर बिल्कुल भी नहीं बिगाड़ सकते, बिल्कुल भी नहीं। और मुझे लगता है कि आपने एक बेस्ट डिसीज़न लिया है, बेस्ट डिसीज़न। ऐसा डिसीज़न जो है ना हर कोई नहीं ले पाता है जो डिसीज़न आपने लिया है आगे बढ़ने का, और काफ़ी स्ट्रेंथ के साथ, काफ़ी पावर के साथ। आपको किसी की हेल्प की भी ज़रूरत नहीं है। आप यहाँ पे अपने आप में एक बॉम्ब हो, बॉम्ब, ठीक है। सो यस, आपने डिसीज़न ले लिया है और आपकी लाइफ का ये बेस्ट डिसीज़न है। मुश्किल तो था लेकिन हाँ आपने लिया है ऐसा।
सो, ये है आपकी रीडिंग, आज की रीडिंग। आई होप रीडिंग आपके साथ रेजोनेट की होगी। सो रेजोनेट की है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, वीडियो को लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए। और मिलती हूँ मैं आपसे फिर से किसी नई रीडिंग में। और कल मैं ट्रैवल करूँगी, कल मैं रहूँगी कहीं और। सो आप लोग जो है जितने भी लोग हैं, सेट चेंज होगा थोड़ा सा, थोड़ा बहुत चेंज होगा क्योंकि मैं कहीं और आ, कल से ट्रैवल कर रही हूँ, ठीक है। तो आप लोग ज़रूर जो भी आपको क्लासेस के बारे में जानना है आप लोग जान सकते हैं, अगर रीडिंग के बारे में जानना है आप वो भी जान सकते हैं। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आप क्लासेस कब करेंगे, है ना। क्लासेस की कोई बाउंड्री नहीं है कि आपको इतने बजे टाइम है तो इतने बजे ही आपको क्लासेस ये रहेंगे, है ना, लाइव, है ना, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक। तो आप अगर क्लासेस के बारे में जानकारी चाहते हैं तो ज़रूर कांटेक्ट कीजिए, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कीजिए, ठीक है। मिलते हैं फिर आपसे किसी नई रीडिंग में, तब तक के लिए बाय बाय।